नमस्कार, आज मैं पेठे की khatti meethi sabzi बना रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। kaddu की khatti meethi sabzi बनाने के लिए kaddu मैंने लिया है या सीताफल 200 ग्राम, मेथी दाना मैंने लिया है 1 चम्मच, गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच, चीनी ली है 1 चम्मच, हींग चुटकी भर, नमक टेस्ट के हिसाब से लेंगे। और ये टूटी फ्रूटी है, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो यूज़ कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं। हरी मिर्च और अदरक, एक हरी मिर्च और अदरक का एक छोटा टुकड़ा बारीक बारीक मैंने काट लिया है। ये धनिया पाउडर है आधा चम्मच, हल्दी पाउडर है 1/4 यानी कि आधा चम्मच का भी आधा। हल्दी हमारी कम लगेगी इसमें, तो ध्यान रखना है। सरसों का तेल मैंने लिया है 1 चम्मच, लाल मिर्च पाउडर टेस्ट के हिसाब से या 1 चम्मच, अमचूर पाउडर 1 चम्मच, चने की दाल 1 चम्मच, हरा धनिया 1 से 1.5 चम्मच बारीक बारीक काट लिए। शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो pumpkin है हमारे पास, इसको छील लेंगे और काट लेंगे। ये गुदा हटा दें इसके ऊपर से और इसका छिलका उतार लेना है हमें। छिलका इसका थोड़ा हार्ड होता है तो थोड़ा सा उतरने में टफ है, तो इसलिए थोड़ा मोटा छिलका इसका उतारें। इस तरीके से इसको छील लें और ऊपर से जो बीज वगैरह है वो हटा दें। अब इसके पीसेस करेंगे हम, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं करने और बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं करने, इस तरीके से। ये देखिए पतले पतले स्लाइस में काट रही हूँ। ये काट लिए। अब गैस ऑन करेंगे और एक पैन या कढ़ाई आप ले लें। सबसे पहले तेल इसके अंदर, मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा, उसके बाद में डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाने को थोड़ा भून लेंगे। मेथी दाना जब थोड़ा सा भून जाएगा, इसके बाद में डालेंगे चने की दाल। इसको भी थोड़ा रोस्ट करें।
इसके बाद में डाल देंगे ये अदरक और हरी मिर्च। गैस को कम कर लें। गैस को कम इसलिए किया है ताकि छींटे मुंह के ऊपर ना आए, क्योंकि जब भी हम हरी मिर्च डालते हैं इसके अंदर तो छींटे एकदम ऊपर आते हैं। इसके बाद में डाल देंगे मसाले, गरम मसाला पाउडर, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, चीनी। आप चीनी की जगह गुड़ भी ले सकते हैं। जितनी चीनी ली है उतना ही गुड़ आप ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं। और नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, लगभग आधा चम्मच लगेगा नमक यहाँ पे। और थोड़ा सा मसाले को हम भून लेंगे, एक अच्छी सी खुशबू इसमें से आने लगे। गैस को तेज कर देंगे अब। और इसके बाद में डालेंगे ये कटा हुआ kaddu। इसको भी अच्छे से भून लेना है, मसाले इसके ऊपर अच्छे से, ताकि कोटिंग हो जाए। और इसके बाद में डाल देंगे इसमें लगभग आधा कप पानी। आधा कप पानी मैं डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स करें और कम आंच पे इसको पकाना है जब तक कि ये kaddu हमारे सॉफ्ट हो जाएं, तब तक हमें ढक्कन लगा के पकाना है इसको। तो ढक्कन मैं लगा देती हूँ। लगभग 5 से 7 मिनट लगेंगे और गैस को कम कर देंगे। चलिए चेक करते हैं सब्जी को। एक टुकड़ा चम्मच से तोड़ के देख लें। ये देखिए आसानी से टूट रहा है। ये देखिए अच्छे से बहुत जल्दी बन जाती है ये सब्जी ना, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता, झटपट बनने वाली सब्जी है ये। अच्छे से एक बार फिर से मिक्स करें। और अब डाल देंगे टूटी फ्रूटी। अगर टूटी फ्रूटी नहीं है तो बस पानी सूखने तक इंतज़ार करें, तब तक इसको पकाएं, या तेज़ आंच करके पानी को सुखा लें और हरा धनिया डाल दें बस। ये टूटी फ्रूटी डाल दी, अच्छे से मिक्स करें।
और अब इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी। kaddu की सब्जी में हमेशा जो हींग है वो थोड़ा सा बाद में डालें, पकने के बाद डालें। अच्छे से मिक्स करें और 2 मिनट ढक के ऐसे ही रख दें। गैस को बंद कर दें क्योंकि सब्जी हमारी बन चुकी है। बस भाप में टूटी फ्रूटी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी, तब तक ढक के रखना है 2 मिनट तक। चलिए सर्व करते हैं। सर्व करने से पहले ये डाल देंगे हरा धनिया इसके अंदर और एक बार फिर से मिक्स करें अच्छे से। kaddu की khatti meethi sabzi हमारी तैयार है। इसको आप पराठे के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं और जिस भी टाइम चाहें इसको खा सकते हैं। लीजिए, kaddu की सब्जी तैयार है।